नाउ स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को देखिए, ये आया है सीबीएसई 2012 में। कह रहा है कि ProvethatRootover 1 minus cos A by 1 plus cos A is equals to cosecA minus cotA। बात समझो, सबसे पहले यहाँ ब्रैकेट लगा लो ऐसे, और यहाँ पे भी ऐसे करके ब्रैकेट लगा लो तो आपको फील आएगा। अब इसमें जो कॉम्प्लेक्स पार्ट है यानी कि जो रूट वाला पार्ट है उसको आप लेके चलो और इसको लेके आ जाओ। देखो चलो मैं आपको दिखाता हूँ, देखो किस तरीके से हमने इसका लेफ्ट हैंड साइड लिया, ठीक, और लेफ्ट हैंड साइड में क्या दिया है, रूट ओवर आपको क्या दिया है, 1 minus cos A by 1 plus cos A, ठीक है। अब देखो जब भी ऐसा क्वेश्चन आपको मिलेगा है ना, तो आपको क्या करना है नेक्स्ट स्टेप में, मेरी बात ध्यान सुनिएगा। देखिए ये स्क्वायर रूट आपने लगा देना है, मैंने आपको यहाँ ब्रैकेट लगवा दिया था, ये फील तो आपको आ गया होगा। अब जो भी काम करोगे स्क्वायर रूट के अंदर करोगे, मतलब समझो, मतलब देखो इसको आप ऐसे ही कॉपी कर लो, 1 plus cos A by one minus, sorry one minus cos A by 1 plus cos A. अब देखो पता है आपको क्या करना है, सुनो, एग्जाम में जैसे क्लास नाइन्थ में रेशनलाइज करते थे ना वैसे करना है। मतलब यहाँ मल्टीप्लाई करो इसके कॉन्जुगेट से, कॉन्जुगेट का मतलब तो अलग ही चीज होती है, मतलब समझो कुछ नहीं करना, बस इसका साइन चेंज कर दो यहाँ पे। भाई एक बात बताओ, जब हम छोटी क्लासेस में थे तो अगर ऐसा होता था, अगर 1 अपॉन टू प्लस रूट थ्री, तो उसको रेशनलाइज कैसे करते थे, ये साइन बदल देते थे, याद है। और क्या होता था, two minus root, two minus root two से ऊपर करते थे और टू माइनस रूट टू से नीचे मल्टीप्लाई करते थे। बस वही काम यहाँ पर भी करना है। इसका साइन बदल दो, 1 प्लस की जगह माइनस आ जाएगा, यानी कि 1 माइनस कॉस ए से हम ऊपर वाले को मत देखो, 1 माइनस कॉस ए उसको पड़े रहने दो, नीचे वाले को देख रहे हैं तो यहाँ प्लस है तो माइनस ले लिया, बस 1 माइनस कॉस ए से ऊपर और 1 माइनस कॉस ए से नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे। कोई बोलेगा क्यों करा, तो उसके बोल देना कि भैया देखो ये इससे वापस कट जाएगा तो उतना ही तो आ जाएगा, बट हमने अपना काम बनाने के लिए ऐसा किया है, ठीक। और जो भी काम हो रहा होगा स्क्वायर रूट के अंदर हो रहा होगा, ठीक। अब सुनो, अब एक बात बताओ, इतना मैथ्स तो आता है, अगर सेम टाइप की क्वांटिटी अगर मल्टीप्लाई हो रही तो उस पर स्क्वायर लग जाता है। भाई चेक करो ना, x इंटू एक्स क्या होता है, x square, m into m क्या होता है, एम स्क्वायर। तो एक बात बताओ, अगर ऐसा आ जाएगा कहीं 1 minus cos A into 1 minus cos A, तो इसका क्या मतलब हो जाएगा, 1 माइनस कॉस ए का होल स्क्वायर, यस और नो, बताओ, इस पे तो होल स्क्वायर लग जाएगा, ठीक। तो ये 1 माइनस कॉस ए और into 1 minus cos A, ये जो मल्टीप्लाई कर रहे हैं ऊपर वाले, ये बना देंगे 1 माइनस कॉस ए का होल स्क्वायर, और अपॉन में नीचे क्या हो जाएगा, नीचे बहुत ध्यान से चेक करना, a plus B into A minus B क्या होता है, A square minus B square, सही है ना भाई, चेक कर लो ना, a plus B A minus B क्या होता है, A square minus B square, A की जगह क्या आ रहा है 1, तो 1 का स्क्वायर और माइनस बी की जगह क्या आ रहा है कॉस ए, तो कॉस स्क्वायर है। ये देखिए a plus B A minus B क्या हो गया, A square minus B square, ठीक। अब सुनो, अब क्या करेंगे, <clears throat> देखो अब यहाँ से आ गया, बहुत ध्यान से चेक करो। देखो, इतनी तो मैथ्स आपको आती होगी। देखिए square root of x by y जब होता है तो ये स्क्वायर रूट ऊपर वाले को भी मिलता है और नीचे वाले को भी मिलता है, ये बात पता है, ठीक? तो यही काम हम करेंगे। अभी करेंगे, रुक जाओ, करेंगे, रुक जाओ, लेकिन एक स्टेप और दिखा देते हैं। क्या है ऊपर? वन माइनस कॉस ए का होल स्क्वायर है और नीचे देखो, नीचे नीचे नीचे, वन का स्क्वायर क्या होता है? वन, ठीक? और माइनस क्या हो जाएगा? कॉस स्क्वायर ए। अब ध्यान से चेक करना, एक बार बताओ, one minus cos square A कितना होता है? साइन स्क्वायर ए, है ना भाई? साइन स्क्वायर ए और प्लस कॉस स्क्वायर ए कितना हुआ करता था? वन। तो ये उधर जाएगा तो यहाँ से क्या आ जाएगा? साइन स्क्वायर ए बराबर वन, कॉस स्क्वायर उधर जाएगा तो वन माइनस कॉस स्क्वायर। यही बात तो मैं कर रहा हूँ आपसे कि one minus cos square A की जगह आप क्या लिखोगे? साइन स्क्वायर ए। चलो ये भी लिख लेते हैं। तो क्या हो जाएगा यहाँ से? स्क्वायर रूट ऑफ, ऊपर तो अभी ऊपर ऐसे ही रहने दो, वन माइनस कॉस ए का होल स्क्वायर और नीचे क्या हो जाएगा? One minus cos square A की जगह क्या लिखोगे आप? साइन स्क्वायर ए। सही है, ओके। अब देखो, अब ये वाला रूल लगा दो कि स्क्वायर रूट अगर पूरे में लगा है तो ऊपर वाले को मिलेगा, नीचे वाले को मिलेगा, ठीक। तो यहाँ से हो जाएगा square root of one minus cos A का होल स्क्वायर अपॉन में स्क्वायर रूट ऑफ, अब ध्यान दो एक बात और बताना चाहता हूँ, एक बात मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो साइन स्क्वायर ए होता है इसका मतलब होता है साइन ए का होल स्क्वायर।
Under root one
ये लो, ये दोनों बातें सेम होती हैं, ठीक। तो इसको आपने क्या लिखना है? साइन ए का होल स्क्वायर। वैसे भी आप लोगों को पता है साइन स्क्वायर ए का स्क्वायर रूट साइन ए हो जाएगा, बट मैं फिर भी दिखा रहा हूँ। अब सुनो, अब ये स्क्वायर, ये स्क्वायर रूट क्या करेगा? स्क्वायर को हटा देगा। भाई चेक करो ना, अगर एक्स का स्क्वायर होता, स्क्वायर रूट लगा होता तो हम सीधे एक्स लिख देते, ये हट जाता। तो वही चीज है, ये हट जाएगा, यहाँ पर काट के नहीं दिखाना बट हट जाएगा। तो सिंपली हमारे पास क्या बचेगा? वन माइनस कॉस ए ऊपर बचेगा और नीचे क्या बचेगा? ये स्क्वायर रूट, स्क्वायर को हटा देगा तो नीचे साइन ए बचेगा। ये लो, सही है, करेक्ट। अब ऐसा हमारे पास आ गया है, कहां तक हम पहुंच गए? कलर में चेंज कर लेता हूं, समझ जाना क्या आ गया है। अभी तक मेरे पास आ गया है one minus cos A by sine A. ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने आपको बताए हैं, ध्यान से चेक करो, उसको टू पार्ट्स में स्प्लिट करते हैं। समझो समझो समझो, अगर कहीं पे ऐसा लिखा है x minus y by m तो इसको दो पार्ट्स में स्प्लिट कर लिया करो। ये एम एक्स के नीचे भी जाएगा, वाई के नीचे भी, यानी कि x by m minus y by m. सही है। तो यहाँ पे भी यही हालत होगी, साइन जाएगा वन के नीचे तो वन अपॉन क्या बनेगा? Sine A minus cos A के नीचे भी क्या जाएगा? साइन ए। बताइए सही है? दो पार्ट्स में स्प्लिट कर लोगे माइनस के साइन से, one upon sine A minus cos A by sine A, ठीक है ना, ओके। सो अब हम क्या करेंगे, ध्यान से चेक करना। एक बात बताओ, वन अपॉन साइन ए क्या होता है? कॉसेक ए, चेक कर लो, याद है ना? कॉसेक थीटा क्या होता था? वन अपॉन साइन थीटा होता था। थीटा की जगह अगर ए ले लोगे तो कॉसेक ए हो जाएगा, वन अपॉन साइन ए की जगह कॉसेक ए, तो इसकी जगह हो गया क्या?
कॉसेक ए और minus cos A by sine A क्या होता है? कॉट ए चेक कर लो। दो बातें पढ़ाई थी। टेन थीटा क्या होता है आपका? साइन थीटा बाय कभी भी साइन अपॉन कॉस दिखाई पड़े तो टेन और कभी भी अगर इसी का रेसिप्रोकल दिखाई पड़े कॉस अपॉन साइन अगर आपको दिखाई पड़े sine theta by cos theta तो वो क्या होता है आपका? कॉट थीटा चेक कर लो। ठीक तो कॉस अपॉन साइन क्या हो जाएगा आपका? कॉट थीटा ये लीजिए, यानी कि कॉट ए थीटा नहीं, यहाँ पे ए है ना? तो cos A by sine A cot A is equals to क्या आ गया? राइट हैंड साइड आ गया कि नहीं आ गया बताओ? आ गया? ठीक तो इस क्वेश्चन में समझने वाली जो बात है इंपॉर्टेंट वो एक ये है कि सर आपने ये रेशनलाइजेशन जैसा क्यों किया? वो इसलिए किया ताकि हमें इस स्क्वायर रूट से छुटकारा मिल जाए। चेक कर लो, ऊपर वन माइनस कॉस ए का होल स्क्वायर हो जाएगा तो ये स्क्वायर इसको हटा देगा, ठीक, और नीचे फॉर्मूला बनेगा A plus B A minus B जिससे कभी कभी किसी किसी क्वेश्चन में तो नीचे साइन स्क्वायर मिल जाता है कभी कभी किसी क्वेश्चन में नीचे कॉस स्क्वायर मिल जाता है, ठीक है ना? वो डिपेंड करता है सिचुएशन कैसी है। अगर यहाँ one plus one plus sine A होता तो हम वन माइनस साइन ए से ऊपर नीचे करते और नीचे कॉस स्क्वायर ए मिल जाता, ठीक है ना? तो बात की बात है। तो ये हमने स्क्वायर रूट से छुटकारा पाने के लिए हमने ऐसा किया था। जब छुटकारा मिल गया, दो पार्ट्स में स्प्लिट कर लेंगे, क्योंकि हम देख रहे हैं राइट हैंड साइड कोई भी स्क्वायर रूट नहीं आ रहा है, इसलिए हमने ऐसा किया। ठीक, ओके, कर लीजिए।